मुखे मंत्री अशोग घहलोत का चुनावी दौरा जी हां बांदी कोई में सीएम घहलोत ने जनसभा को संबोधित किया और जनसभा को संबोधित करके पीएम मोधी को आढ़े हाथो लिया आपको बता दे कि उन्होंने कहा कि नोटबंदी का जरता पर असर पड़ा है लेकिन देश की सेना है सीम घहलोत ने आम जनता को माई बाप बताया और साथी कॉंग्रेस प्रत्याशी सविता मीना के समर्थन में इस जनसभा को संबोधित किया और अब जुनजुनु के उदैपूर वाटी में जनसभा करेंगे आपको बतादे कि आखरी में सीकर के शी माधुपूर में मुखे मंत्री अशोक घहलोत जनसभा को संबोधित करेंगे सेम अशोक घहलोत का चुनावी दौरा आपको बता रहे है जहां पर بांदी कोई में जनसभा को संबोधित कर चुके हैं उन्होंने कहा कि नोटबंदी का जुनता पर असर पड़ा है और लोगों को इसके चलते परिशानी उठानी पड़ी है मोधी जी चुनाव जीतने के लिए पाकिस्तान को मुद्धा बनाते हैं आप सभी कॉंग्रिस को जुताएं और आपके शेतर में सवीता मीना विकास करेंगे और साथी कहा कि आपका एक वोट मेरी सरकार को मजबूती देगा और साथी कहा कि हार्ट कैंसर और महंगी दवाईयां फ्री दी जाएंगी उन्होंने कहा कि योगी कहते हैं कि ये मोधी की सेना है लेकिन ये सेना देश की है साथी सीम अशोग घेलोत ने आम जनता को अपना माई बाप बताया और कॉंग्रिस प्रत्याशी सवीता मीना के समर्थन में इस जनसभा को संबोधत किया और अब जुनजुनु के उद्यपूर वाटी में भी जनसभा है और आखरी में इस सीकर के श्रीमाधुपूर में जनसभा को संबोधत करेंगे राडिसान के मुख्यमंत्री अशोग घेलोत